नमस्कार गुरुजी।
नमस्ते।
विद्यार्थी जब पढ़ता है, मेहनत करता है, लेकिन उसके बावजूद भी वो असफल रहता है और उसके मन में अनेकों प्रकार के डिप्रेशन आ जाता है कि अब इतना मेहनत करने के बावजूद भी हम असफल रह गए।
हम्म हम्म हम्म
उसका मित्र भी कोई अगर देखता है तो उसको भी लगता है कि उतना मेहनती करने वाला भी लड़का अगर असफल हो गया तो हम कैसे सफल हो सकते हैं।
हम्म।
इसके उसके चलते वो भी मेहनत करना छोड़ देता है। इस पे आप कुछ बताइए।
ठीक। भगवान आपका नाम क्या है?
मंकेश कुमार।
मंकेश जी। मंकेश जी, हमेशा याद रखिएगा, जीवन के किसी भी क्षेत्र में कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं है जिसमें कोई भी इंसान सफल हुआ वो बिना असफलता के सफल हो गया हो। चाहे वो कोई सिंगर हो, लता मंगेशकर जैसे सिंगर हो, किशोर कुमार जैसे हो, चाहे पीटी उषा जैसे एथलीट हो, और चाहे कोई आईएएस आईपीएस बनने वाला हो, चाहे कोई डॉक्टर या इंजीनियर बनने वाला हो, किसी भी क्षेत्र में एक हमारी जो घर की माँ होती है, आप अपनी माँ से भी जाकर पूछिएगा, क्या माँ आप पहले दिन जब खाना बनाई थी तो सीख गई थी या आपने कोई गलती की? आप खुद से पूछिए कि क्या आपने बचपन में पहली बार खाना खाना शुरू किया तो आपके कपड़ों पे खाना गिरा नहीं था? क्या पहले दिन आप अपने घुटने पे चलने लगे थे या पहले ही दिन आप अपने पैरों पे खड़े हो गए थे? नहीं ना। प्रत्येक इंसान की शुरुआत किसी भी क्षेत्र में गलतियों से होती है। कुछ लोग गलतियों से निराश हो जाते हैं और आगे प्रयास नहीं करते हैं, इसलिए उनको सफलता नहीं मिलती है। आपको सफल होना है, सफलता का मतलब ही होता है बहुत बार गलतियां की गई और हर बार गलतियों को और परिष्कृत तरासा गया, पुरानी गलतियों को दोबारा दोहराया नहीं गया, हर गलती से सीखा गया और सीख कर नए तरीके से। प्रत्येक असफलता आपको ये बताती है कि असफलता के पीछे कारण क्या था, ताकि उसमें आप सुधार कर सको। और जब आप सुधार करोगे तो धीरे-धीरे वो गलती रिपीट नहीं करोगे। एक समय ऐसा आएगा सारी गलतियां कर चुके होगे, अब कोई गलती बचेगी नहीं, तब उसके बाद आपके पास सफलता ही मिलेगी और सफल होंगे ही। जैसे एडिशन के बारे में कहते हैं कि एडिशन 999 बार प्रयोग किया, लेकिन हज़ारवें बार के प्रयोग में उसने बल्ब का आविष्कार किया था। यानी 999 बार उसने गलतियां की और असफलताओं को प्राप्त किया। 999 बार अगर रुक गया होता तो हज़ारवें बार की सफलता उसको कभी भी नहीं मिल पाती। तो इसलिए जीवन के किसी भी क्षेत्र में असफलता बताता है कि आपने जो प्रयास किया है त्रुटिपूर्ण प्रयास किया है। अपनी त्रुटियों को खत्म करते चलिए, एक दिन सारी त्रुटियां खत्म हो जाएंगी, फिर सफलता को रोक नहीं सकता कोई और सफलता तो मिलेगी आपको। तो निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है, प्रयास करते रहिए, प्रयास करते रहिए। आप देखिए, अभी एक बड़ी अच्छी घटना घटी है।
एक चर्चा है अभी मीडिया में कि शायद राजस्थान साइड की है, शायद कोई इंसान, कोई नौजवान जो मैट्रिक में था अपने गांव में, जहां उस गांव के लोग पढ़े लिखे नहीं थे बहुत ज़्यादा, तो उस नौजवान ने ये निर्णय किया कि मेरे घर में कोई पढ़ा लिखा नहीं है और मैं पढ़ाई करूंगा। और उसने ये प्रतिज्ञा की अपने आप से कि मैं मैट्रिक कर लूँगा, जब मैट्रिक करूँगा, दसवीं पास करूँगा, तभी मैं शादी करूँगा। ठीक है, ये व्रत किया उसने, ये संकल्प कर लिया। वो प्रयास कर रहा था लेकिन हर बार वो फेल हो रहा था। लेकिन चूँकि उसने संकल्प किया था कि मैं दसवीं पास करके ही ब्याह करूँगा, अब स्थिति उसकी ऐसी हुई कि वो दसवीं पास कर ही नहीं पाया। दसवीं पास कर ही नहीं पाया, उम्र बढ़ती गई और एक समय ऐसा आया वो इंसान आज बुजुर्ग हो गया है, किसी मंदिर का पुजारी बना हुआ है और दसवीं पास नहीं। लेकिन प्रत्येक वर्ष वो दसवीं पास करने के लिए इम्तिहान में बैठता है, प्रत्येक वर्ष, ठीक है। लेकिन शादी नहीं हुई, संकल्प के अनुसार से उसकी शादी नहीं हुई। अब वो एक छोटा सा कोई किसी मंदिर के छोटे से मंदिर का साधु बना हुआ है, ठीक है। लेकिन देखिए किस्मत उसकी कैसी, हाँ, कि कोरोना काल में जब भारत के लगभग सारे बोर्ड ने ये फैसला किया कि जितने भी बच्चे एग्जाम में बैठते सबको पास कर दो, तो वो आज, आज अट्ठाईस सालों के बाद पास हो गया। इतनी बार की असफलता के बाद वो आज पास हो गया। तो आपके प्रयास से अगर आप निरंतर प्रयास कर रहे हो तो कभी ना कभी आपको सफलता जरूर मिलेगी। अब इसका मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप भी अपनी दसवीं कक्षा के लिए अट्ठाईस साल प्रयास करते रहो, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ। बस मैं एक उदाहरण के रूप में कह रहा हूँ कि अगर आप प्रयास करोगे किसी भी चीज़ के लिए तो ये प्रकृति भी आपकी प्रयास की भाषा को समझती है और एक न एक दिन आपको सफल करने के लिए सहयोगी भी बन जाती है और आपको सफलता मिलती है। आज वो इंसान बुजुर्ग अवस्था में आकर वो मैट्रिकुलेशन कर चुका है। तो उसका जो एक सपना था कि मैट्रिक के बाद ही मुझे कुछ करना है, मैट्रिक तो किसी भी हालत में पास करना ही है, तो आज दसवीं पास हो चुका है। खुद के प्रयास से नहीं हुआ, लेकिन परिस्थितियां कुछ ऐसी बनी कि आज वो मैट्रिक है। तो इसलिए आप कहीं भी किसी भी क्षेत्र में अगर प्रयास कर रहे हो, करते जाओ। हर बार के प्रयास की असफलता के साथ यही सोचो कि कुछ त्रुटि रही गई होगी, इस बार मैं उस त्रुटि को हटाऊंगा और फिर से अटेम्प्ट करूंगा और ज़रूर मैं सफल हो जाऊंगा। और ज़रूर सफल होते हैं और ऐसे ही लोग सफल होते हैं।